नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि हिमाचल प्रदेश में जो है एक बड़ा हादसा जो है हुआ है, व्यक्ति का मर्डर कर दिया गया है। तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपकी डंडे से हमला कर मौत के घाट उतारा, फिर जंगल में जला दिया, जांच में हुआ खुलासा। तो हिमाचल प्रदेश के जिला शिमला के ठियोग में ठियोग में जो है चौदह जून को बड़ेच जंगल में अज्ञात शव को जलाने के मामले को पुलिस ने दो दिन में सुलझा लिया है। जांच में पता चला है कि मृतक देवी मोड़ पर जो है ढाबे में काम करता था और आरोपी ढाबा मालिक से झगड़े के बाद जो है उसकी मौत हो गई थी। इसके बाद आरोपी ने उसके शव को जो है जंगल में ले जाकर जला दिया। पुलिस ने ढाबा मालिक श्याम सिंह निवासी बड़ेच तहसील ठियोग पर जो है हत्या का मामला दर्ज कर गिरफ्तार जो है कर लिया है। जांच में पता चला है कि देवी मोड़ पर ढाबा चलाने वाले श्याम सिंह के पास मृतक भीम कुछ दिन पहले ही काम पर आया था। इसी बीच जो है तेरह मई की रात को दोनों के बीच भी किसी बात को लेकर झगड़ा हो गया। श्याम सिंह ने लड़ाई के दौरान डंडे से उस पर हमला कर दिया। भीम दो दिन तक घायल अवस्था में कमरे में तड़पता रहा और उसकी मौत हो गई। इसके बाद आरोपी ने दो नेपालियों के साथ मिलकर ढाबे से कुछ ही दूरी पर बड़े जंगल में लकड़ियां इकट्ठा करके शव को जला दिया। मामला चौदह जून को उस समय सामने आया जब किसी ने शव के अवशेषों को देखा और मामले की सूचना पुलिस को दी। चौदह जून शाम चार बजे के करीब डीएसपी कुलविंदर सिंह पुलिस दल के साथ मौके पर पहुंचे और मामले की छानबीन शुरू कर दी। पुलिस ने पूछताछ के बाद दो दिन में ही हत्या की गुत्थी को सुलझा लिया है। इसके बाद एसपी मोहित चावला ने जांच के लिए एक कमेटी का गठन किया और मर्डर मिस्ट्री को सुलझाने में सफलता पाई। डीएसपी कुलविंदर सिंह ने बताया कि ढाबा मालिक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस मामले की जो है गहनता से पड़ताल कर रही है। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट शिमला जो है ठियोग में ये हादसा हुआ है। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।